नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं Bihar daroga का, और ये आपका रुक्मिणी पब्लिकेशन का है, Bihar gk का क्वेश्चन देखने वाले हैं। देखिए Bihar daroga में आपको पता है एक से लेकर के दो क्वेश्चन जो है आपको Bihar daroga में Bihar gk का क्वेश्चन आता है। तो आज हम 50 क्वेश्चन देखने वाले हैं, ठीक है। आप इसको देख लीजिएगा, हो सके तो यहाँ से क्वेश्चन अगर आना हो तो एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और उससे पहले अगर आप सभी लोग जो अभी आपका पुराना करंट अफेयर मैंने देखिए आठ घंटे का डाल दिया है, स्पीडी का अलग है, एडुटेरिया का अलग है, ज्ञान बिंदु का अलग है, तो आप रिवीजन करते चलिएगा, ठीक है। अगर आप ट्रेन वगैरह कहीं भी होंगे या फिर आप कहीं भी अगर आपको टाइम मिल रहा है एक घंटा दो घंटे का, तो रिवीजन करते चलिएगा, क्योंकि रिवीजन करेंगे तो आपको हूबहू एकदम नया क्वेश्चन नहीं रहेगा। मतलब एक होता है ना कि अभी आप रिवीजन कर रहे हैं और एक घंटा दो घंटे बाद आप एग्जाम में क्वेश्चन देखेंगे तो आसानी से आप उसको टिक कर पाएंगे। तो ये सब करते चलिएगा। चलिए पहला हमारा जो है, यूनानी लेखक प्लिनी के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य की सेना के संबंध में निम्न में से क्या कहा गया है? देखिए चंद्रगुप्त मौर्य की सेना में छह लाख पैदल सैनिक थे, सही है। चंद्रगुप्त मौर्य की सेना में तीस हजार घुड़सवार थे, सही है। चंद्रगुप्त मौर्य की सेना में नौ हजार हाथी थे, तो आप बोल सकते हैं उपयुक्त सब सम, सब हमारा इसमें सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, मगध शासक बिंबिसार की एक पत्नी चेलना किस राज्य की राजकुमारी थी? तो किस राज्य की राजकुमारी थी बताइएगा। तो देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा लिच्छवी, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों बिंबिसार की एक पत्नी कौशल महाजनपद की राजकुमारी कौशल देवी थी, ठीक है। बिंबिसार की एक पत्नी पंजाब के मद्र राज्य की राजकुमारी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, बिहार राज्य के कुछ महत्वपूर्ण ताम्रपाषाणकालीन पुरातात्विक स्थलों में एक स्थल सोनपुर है, यह बिहार के किस जिला में स्थित है? तो यह बिहार के कौन से जिला में स्थित है? तो यह आपको गया में देखने को मिलता है। ऑप्शन नंबर जो है तीसरे का डी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये आप अच्छे से नोट कीजिएगा। बोला कि सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक बिंदेश्वर पाठक की मृत्यु कब हो गया था? देखिए बिंदेश्वर पाठक की जो मृत्यु है दोस्तों ये कब हुआ था बताइएगा। तो आप यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हैं, पंद्रह अगस्त को हुआ था और दो हज़ार तेईस को। तो ऑप्शन नंबर जो है सी हो जाएगा, ये आपका रिसेंट वाला है, तो इसको भी आप अच्छे से नोट कीजिएगा। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान दौरान बिहार के निम्न स्थानों में से कौन अप्रभावित रहा था? तो अप्रभावित रहा था बताइएगा। तो ये आपका मुंगेर जो है दोस्तों अप्रभावित रहा था, बाकी पटना, दानापुर, मुजफ्फरपुर ये आपका सही दिया गया है। बिहार स्टूडेंट कॉन्फ्रेंस की स्थापना किस वर्ष हुआ था? देखिए बिहार स्टूडेंट कॉन्फ्रेंस की अगर हम स्थापना की बात कर लेते हैं तो ये आपका वर्ष उन्नीस सौ छह में हुआ था। ऑप्शन नंबर जो है क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो है सी सही आंसर हो जाएगा। ये आप अच्छे से याद रखिएगा। पटना कॉलेज के जो कि सभागार में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के नेतृत्व में किया गया था। आगे क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, बिहार के किस क्षेत्र को उड़ीसा को हस्तांतरित कर, कर दिया गया था जो बाद में पुनः बिहार में शामिल कर दिया गया था? बिहार में शामिल कर दिया गया था, तो यह हो जाएगा सरायकेला सरायकेला खर खरसावा हो जाएगा, है ना। ऑप्शन नंबर जो है सेवन का ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बोला है कि पुरुलिया को कब बिहार से पश्चिम बंगाल राज्य को हस्तांतरित किया गया है? आंसर हो जाएगा वर्ष 1956 में। वर्ष 1956 में हस्तांतरित किया गया था। ऑप्शन नंबर जो है एट का सी सही हो जाएगा। नवंबर 2000 ईस्वी में तत्कालीन बिहार के कितने जिलों को पृथक कर झारखंड राज्य बनाया गया? तो इसका ऑप्शन देख लेते हैं क्या है इसका ऑप्शन। देखिए ये रहा इसका ऑप्शन, बताइए नाइन का सही आंसर क्या होगा? तो ये हो जाएगा 18, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। देखिए 15 नवंबर 2000 ईस्वी को बिहार के दक्षिणी भाग के 18 जिलों को अलग करके झारखंड राज्य बनाया गया था, ठीक है, 15 मार्च 2000 को। नेक्स्ट है कि आर्य समाज के संस्थापक स्वामी दयानंद सरस्वती का पटना में सशस्त्र किसके साथ हुआ था, ठीक है, तो ये हुआ था राम राम जीवन भट्ट के साथ, है ना। ऑप्शन नंबर जो है ए सही आंसर हो जाएगा, रामजीवन भट्ट। बात कर लेते हैं कि आर्य समाज की स्थापना किसके द्वारा किया गया था, तो स्वामी दयानंद सरस्वती, और यह 1875 में जो है आर्य समाज की स्थापना किया गया था। नेक्स्ट के वर्ष 2021 के वन रिपोर्ट के अनुसार बिहार में निम्न में से किस श्रेणी के वन का विस्तार सबसे अधिक है? तो सबसे अधिक है दोस्तों, तो इसका उत्तर हो जाएगा खुला वन, है ना। ऑप्शन नंबर जो है ग्यारह का सी सही होगा। निम्न में से किस नदी को जो कि सुमा सुमागधी के नाम से जाना जाता है, सुमागधी के नाम से हम जानते हैं, तो यह हो जाएगा सकरी नदी। क्या होगा? सकरी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है बी हो जाएगा। सकरी नदी का उद्भव जो दोस्तों अगर बात करते हैं, उद्गम जो है स्थल झारखंड में हजारीबाग के पठार हजारीबाग के पठार का है, ठीक है। तो ये आप अच्छे से नोट कीजिएगा। बात कर लेते हैं सकरी नदी के बारे में, तो नवादा जिले में सिंचाई के लिए नहर निकाली गई है। नेक्स्ट है कि जीवन नैया बिहार के किस अभिनेता की पहली फिल्म था? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो यह आपका आपका हो जाएगा अशोक कुमार होगा। क्या होगा? अशोक कुमार। तो अशोक कुमार का वास्तविक नाम क्या है? तो कुमुद लाल गांगुली था। क्या था? कुमुद लाल गांगुली। 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में शीर्ष साक्षरता दर वाला जिला रोहतास है। रोहतास में साक्षरता दर से संबंधित साक्षरता दर से संबंधित निम्न में से कौन सा तथ्य सही है? तो इसमें आपका पूछ रहा है कौन सा इसमें आपका सही दिया गया है। तो देखिए बिहार में सर्वाधिक साक्षरता दर आपका साक्षरता दर वाला जिला आपका है यहाँ पे, ठीक है। बिहार में सर्वाधिक पुरुष साक्षरता दर वाला आपका जिला है। और बात कर लेते हैं कि बिहार में सर्वाधिक महिला साक्षरता दर वाला आपका जिला है। तो आंसर हमारा उपयुक्त सभी तथ्य सही दिया गया है।
नेक्स्ट है जनगणना 2011 के अनुसार बिहार राज्य में न्यूनतम लिंगानुपात वाले तीन जिलों का क्रम निम्न में से कौन सा है? तो देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा मुंगेर होगा, भागलपुर और खगड़िया। मुंगेर, भागलपुर, खगड़िया, यानी ऑप्शन नंबर बी सही होगा। निम्न में से कौन सुमेलित है, इसमें आपका सही कौन सा है? देखिए सही अगर हम देख लेते हैं तो केवल एक दो तीन चार, यानी चेरी विद्रोह आपका 1800 से 1818, कोल विद्रोह 1831 से 32, भूमिज विद्रोह जो है 1832 से 33 और संथाल विद्रोह जो है आपका 1855 से 56 है ना। तो ऑप्शन नंबर जो है डी सही होगा। आगे देख लेते हैं अगला हमारा क्वेश्चन क्या है कि बिहार में सुनंदिनी योजना का उद्देश्य क्या था। देखिए योजना का उद्देश्य पूछ रहा है तो आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के शैक्षणिक स्तर में सुधार लाना है। ऑप्शन नंबर जो है सत्रह का दोस्तों क्या होगा, तो सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बिहार विशेष सशस्त्र, सशस्त्र पुलिस अधिनियम किस वर्ष आया या फिर किस वर्ष का है? तो यह आपका है 2021 का। कब है? 2021 का है। ऑप्शन नंबर जो है सी सही होगा। बिहार में पहला कछुआ पुनर्वास केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? तो बिहार में पहला कछुआ पुनर्वास केंद्र पूछ रहा है तो ये आपका भागलपुर वन क्षेत्र में हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या होगा, तो बी सही आंसर हो जाएगा। और यह पुनर्वास केंद्र मीठे पानी में रहने वाले कछुओं के पुनर्वास के लिए बनाया गया अपनी तरह का पहला केंद्र है। नेक्स्ट है कि बिहार सरकार द्वारा जारी कृषि रोड मैपों में तृतीय कृषि रोड मैप का अवधि निम्न में से क्या है? तो अवधि निम्न में से क्या है बताइएगा। तो ये आपका हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का बात करते हैं तो 2017 से 22, ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पे डी सही उत्तर हो जाएगा। आगे है दो जनगणना पूछ रहा है कि जनगणना रिपोर्ट 2011 के अनुसार वर्ष एक दो हज़ार एक से इक्कीस के दौरान न्यूनतम दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर बिहार के किस जिला में रहा है? तो बिहार के किस जिला में रहा है बताइएगा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा गोपालगंज। क्या होगा? गोपालगंज जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बिहार में मांझी एकमा, मांझी एकमा गियासपुर चोर बिहार के किस मैदानी भाग में है? तो इसका देखिए सही उत्तर हो जाएगा घाघरा के मैदान में। ऑप्शन नंबर हमारा दोस्तों यहाँ पे बीस डी सही होगा। बिहार में ब्रह्म समाज की पहली शाखा कहाँ स्थापित हुआ था? तो ये बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो ये आपका हो जाएगा भागलपुर। क्या होगा? भागलपुर जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। हर घर बिजली लगातार योजना बिहार में कब शुरू किया गया है? बिहार में कब शुरू किया गया है? तो ये आपका 2016 में जो दोस्तों शुरू किया गया है। ऑप्शन नंबर जो है 24 का ए सही आंसर हो जाएगा। किस वर्ष दक्षिण बिहार क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक का गठन हुआ है? कौन से वर्ष में हुआ है बताइए। तो ये आपका हो जाएगा 2019। क्या होगा? 2019 में जो है इसका गठन किया गया है।
आगे क्वेश्चन है कि काशी प्रसाद जायसवाल रिसर्च इंस्टीट्यूट पटना निम्न में से किस क्षेत्र से संबंधित संस्थान है? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा भारतीय इतिहास और संस्कृति के क्षेत्र में शोध हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे क्या होगा, तो डी सही आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय जलमार्ग अंठावन निम्न में से किस राज्य या फिर राज्यों से संबंधित है? तो किस राज्य या फिर राज्यों से संबंधित है? तो देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा सत्ताईस का हो जाएगा केवल बिहार होगा। क्या होगा? केवल बिहार होगा। वही बात कर लेते हैं कि राष्ट्रीय जलमार्ग अंठावन बिहार, और यहाँ पे देखिए राष्ट्रीय जलमार्ग अंठावन जो है कोसी से संबंधित जलमार्ग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पूरे देश के रेल नेटवर्क में बिहार का हिस्सा लगभग कितना प्रतिशत है? तो बिहार का हिस्सा लगभग कितना प्रतिशत है? तो पाँच दशमलव छः प्रतिशत है ना। ऑप्शन नंबर जो है अट्ठाईस का सी सही होगा। वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में राज्य में गेहूं उत्पादन के मामले में सबसे शीर्ष जिला जो है कौन सा है? तो सबसे शीर्ष पूछ रहा है तो ये आपका रोहतास होगा। क्या होगा? रोहतास। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में बिहार राज्य में दलहन उत्पादन में सबसे शीर्ष जिला कौन सा है? तो इसका ऑप्शन अगर हम देखें क्वेश्चन नंबर तीस का, तो ये आपका पटना होगा। क्या होगा? पटना जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। आप इसको अच्छे से नोट कीजिएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकतीस, निम्न में से कौन रचना भवानी दयाल सन्यासी की रचना है? तो देखिए इसमें आप देखेंगे तो आपका उपयुक्त दोनों हो जाएगा, यानी कारावास की कहानी, प्रवास की कहानी, सॉरी प्रवासी की कहानी। तो ऑप्शन जो है इकतीस का क्या होगा? सी हो जाएगा। भवानी दयाल सन्यासी दक्षिण अफ्रीका में कई बार जेल गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार विधायिका भवन किस वर्ष अपना एक सौ अपना एक सौ वर्ष पूरा कर लिया है? तो आंसर देखिए हो जाएगा वर्ष 2021 में। वर्ष 2021 में ऑप्शन नंबर दोस्तों यहाँ पे बी सही हो जाएगा। देखिए बिहार विधायिका भवन में 7 फरवरी 2021 ईस्वी को बिहार एवं उड़ीसा संयुक्त प्रांत की लेजिस्लेटिव काउंसिल की प्रथम बैठक हुआ था, जिसकी अध्यक्षता जो है सर वाल्टर मा, माडे ने किया था। ठीक है, तो ये पॉइंट आपके लिए जरूरी है याद रखना। बौद्ध धर्म में प्रथम बार विभाजन किस बौद्ध संगीति में हुआ था? तो किस बौद्ध संगीति में हुआ था? तो ये आपका दूसरा बौद्ध संगीति हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है दोस्तों बी सही आंसर हो जाएगा, नोट कीजिएगा। आगे क्वेश्चन है कि दून घाटी बिहार के किस भाग में है? देखिए दून घाटी बिहार के किस भाग में है? तो ये उत्तर पश्चिम भाग में है। ऑप्शन नंबर जो है बी होगा। बिहार के उत्तर पश्चिम भाग में स्थित पश्चिमी यानी पश्चिम चंपारण जिला के उत्तरी भाग में हिमालय के शिवालिक पर्वत श्रेणी की उपस्थिति है।
बिहार के सर्वाधिक वनावरण जिला कैमूर में वनावरण कितना वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में है? तो देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा एक हज़ार इक्यावन दशमलव पाँच छः वर्ग किलोमीटर होगा। ऑप्शन नंबर जो है पैंतीस का ए सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट हम देखेंगे राज्य विधायिका के संदर्भ में धन विधेयक की परिभाषा किस अनुच्छेद में प्रस्तुत है? तो किस अनुच्छेद में प्रस्तुत है? तो यह आपको देखने को मिलता है अनुच्छेद 199 में, अनुच्छेद 199 में, ऑप्शन नंबर बी। बिहार सरकार ने प्रथम बार स्टार्टअप नीति किस वर्ष सूत्रबद्ध किया था? बताइए क्या होगा इसका सही आंसर? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 2016 में। क्या होगा? 2016 में होगा। ऑप्शन नंबर जो है सैंतीस का बी सही हो जाएगा। वर्ष 2021-22 के उत्पादन के आधार पर बिहार में मक्का का सबसे अधिक उत्पादन किस जिला में हुआ था? तो बताइए इसका उत्तर क्या होगा? तो ये कटिहार होगा। दोस्तों कटिहार जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। बिहार शासन में दृष्टि ऐप किस विभाग से संबंधित है? जो दृष्टि ऐप है यह आपका देखने को मिलता है जल संसाधन से, जो कि ऑप्शन नंबर जो है उनतालीस का सी होगा। दृष्टि ऐप को फरवरी 2022 में शुरू किया गया था। इस ऐप के जरिए जल संसाधन विभाग की जारी योजनाओं की प्रगति का निरीक्षण किया जाता है। बिहार में खेल सम्मान कार्यक्रम किस तारीख को आयोजित किया जाता है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। देखिए इसका सही ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, यह आपका 29 अगस्त होगा। क्या होगा? 29 अगस्त, है ना। तो ऑप्शन नंबर जो है सी होगा। मुख्यमंत्री परिभ्रमण योजना किस स्तर के विद्यालयों के लिए है? आंसर हो जाएगा मध्य विद्यालय। दोस्तों ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पे बी सही उत्तर होगा। बिहार में निर्माणाधीन अति लघु जल विद्युत परियोजनाओं में तेजपुरा परियोजना किस जिला में है? तेजपुरा परियोजना किस जिला में है? तो ये आपको देखने को मिलता है औरंगाबाद में। कहाँ पे? औरंगाबाद में। ऑप्शन नंबर जो है सी सही आंसर हो जाएगा। इस परियोजना की कुल क्षमता जो है डेढ़ मेगावाट यानी 1.5 मेगावाट विद्युत उत्पादन की है। आगे है कि बोला कि रूपधारा लघु जल विद्युत परियोजना से संबंधित सही तथ्य तथ्यों की पहचान करके बताइए। देखिए इसका आंसर हमारा जो है एक और दो होगा, यानी यह परियोजना महानंदा नदी पर बेसिन है और सॉरी माफ कीजिएगा एक और तीन दिया गया है, है ना। तो इसमें आप देखेंगे तो महानंदा परियोजना और यह परियोजना किशनगंज में है। तो ऑप्शन नंबर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए एक और तीन दिया गया है। चलिए बोला कुशेश्वर स्थान पक्षी अभ्यारण्य का क्षेत्रफल लगभग कितना वर्ग किलोमीटर है? तो कितना वर्ग किलोमीटर है? तो ये रहा आपके सामने ऑप्शन, बताइए क्या होगा। एक सेकेंड, ऑप्शन तो ऊपर है ना, हाँ ये रहा ऑप्शन।
देखिए इसका सही आंसर जो है दोस्तों आपका हो जाएगा, क्या होगा, चौवालीस का तो तीस हो जाएगा। क्या होगा, तीस होगा। नेक्स्ट है जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार बिहार की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत साठ वर्ष एवं उससे ऊपर की आयु के लोगों की है? तो ये आपका हो जाएगा seven point seven point eight होगा। ऑप्शन नंबर जो है ए सही आंसर होगा। राज्यों में नलकूपों से सर्वाधिक सिंचित क्षेत्र किस जिला में है? तो ये आपको देखने को मिलता है समस्तीपुर में। कहाँ पे? समस्तीपुर में। बिहार में सिंचाई का सबसे बड़ा स्रोत आपका नलकूप ही है, ठीक है। बिहार में थरुहट क्षेत्र बिहार विकास का संबंध किस जिला से है? बिहार में थरुहट क्षेत्र विकास का संबंध किस जिला से है? तो ये आपको देखने को मिलता है पश्चिमी चंपारण, है ना। ऑप्शन नंबर जो है डी होगा। मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जाति एवं जनजातीय, है ना, छात्रावास योजना के तहत प्रति छात्र प्रति, प्रति माह कितना नगद प्रोत्साहन राशि दिया गया है? तो ये हो जाएगा एक हजार। क्या होगा? एक हजार होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। बोला कि दशरथ मांझी कौशल विकास योजना का क्रियान्वयन किस विभाग द्वारा जो है किया जा रहा है? तो इसका ऑप्शन हम देख लेते हैं क्या है इसका ऑप्शन। देखिए इसका ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, श्रम विभाग हो जाएगा, आंसर हमारा सी होगा। बिहार में मुख्यमंत्री वृद्धजन पेंशन योजना कब शुरू किया गया है? तो ये जो आपका शुरुआत किया गया है 2009 में, ऑप्शन नंबर सी। यहीं पर दोस्तों हमारा जो है सेट समाप्त होता है। अब आप बताइएगा कि 50 में से कितना आपने प्रश्न सही किया है, और यहाँ से अगर आना होगा तो दो चार एक दो क्वेश्चन जो है यहाँ से आपका फंस जाएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत। और जो भी आपका पुराना करंट अफेयर का वीडियो है देखते चलिएगा, क्योंकि अगर आप अभी देखेंगे तो दो घंटा तीन घंटे बाद आप डायरेक्ट एग्जाम में देखेंगे तो आपको ज़्यादा कन्फ्यूजन नहीं होगा, आराम से आप जो है आंसर टिक कर पाएंगे। चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद।